वेरी गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स और आज हम बात करने वाले हैं national institute of immunology की, जिसके आपके PhD के entrance exam के जो फॉर्म है वो आउट हुए हैं 2022। तो जो आपका national institute of immunology है ये आपका new delhi में है, आ, कुछ किसी को नहीं पता है तो तो हम इसके बारे में जो फॉर्म आउट हुए हैं आज पर्टिकुलर एक एक पॉइंट को लेके हम इंफॉर्मेशन जो है वो देखने वाले हैं। सबसे पहले जो है हम डेट्स के बारे में, एलिजिबिलिटी के बारे में, सिलेक्शन क्राइटेरिया क्या है, आपका जो एप्लीकेशन फ़ीस क्या है और एग्ज़ाम और एग्ज़ाम का पैटर्न। तो सबसे पहले जो एप्लीकेशन स्टार्ट हुआ था ये आपका दिसंबर में स्टार्ट हो गया था, twenty fourth of December twenty twenty one को। तो ऑनलाइन एप्लीकेशन की जो क्लोजिंग है वो आपकी 18 तारीख को है, 18 जनवरी को। आज आज शायद 4 या 5 तारीख होगी, तो अभी आपके पास 10-12 दिन है, तो आप आराम से फिलअप कर सकते हैं फॉर्म को। एडमिट कार्ड आपका अवेलेबल हो जाएगा 7 फरवरी को, तो आप ज़्यादा टाइम नहीं है, यानी 15-20 दिन के अंदर ही आपका एडमिट कार्ड हो जाएगा। और आपका एग्जैक्ट या थोड़ा सा आगे पीछे हम देखें तो एग्ज़ाम डेट 20 फरवरी की है, यानी एप्लीकेशन स्टेटस क्लोजिंग से अगर हम एक महीना लगा के चलें तो उसके बाद जो है आपका एग्ज़ाम है। तो नो डाउट आपके पास अराउंड 1 या वन एंड हाफ मंथ है। और ये डेट्स जो हैं ये चेंज हो सकती हैं, क्योंकि जो आपका इंफॉर्मेशन आई है उसमें ये बात साफ लिखी हुई है कि कोविड की कोविड नाइन्टीन की जो कंडीशंस रहती हैं उस बेस पर जो है ये आपकी चेंज हो सकती हैं। और एक बात और भी है national institute of immunology की, जो मैंने आ, इस वीडियो में मेंशन नहीं किया है कि इनके जो एग्ज़ाम के सेंटर हैं वो बहुत कम है। जैसे आप देखेंगे new delhi में सेंटर है, लेकिन हरियाणा में कोई सेंटर नहीं है इसका। पंजाब में देखेंगे तो आप सिर्फ एक चंडीगढ़ सेंटर है, उसके अलावा कोई सेंटर नहीं है। यूपी में देखेंगे तो आप यूपी में भी इसके एक या दो ही सेंटर हैं। तो इस तरीके से आप जो है सेंटर बहुत कम है, तो इस वजह से जो कंडीशंस हैं वो उस पर ये ज़्यादा डिपेंडेंट हो जाता है। नेक्स्ट हम देखें एलिजिबिलिटी को, तो एमएससी कोई भी ब्रांच, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी तीनों ही एप्लीकेबल है, कोई भी भर सकता है। और इसके साथ साथ एमबीबीएस, वेटनरी वाले और m pharma, integrated MSc और इक्विवेलेंट, तो एप्लीकेबल तो ऑलमोस्ट सभी जो है वो मास्टर्स में अगर हम लाइफ साइंस की बात करें तो है। फिजिक्स और केमिस्ट्री को भी जो है चांस मिला है। सिक्सटी परसेंट जो है आपके प्लस टू में, सिक्सटी परसेंट ग्रेजुएशन में and fifty five percent in masters. कुछ लोगों का क्वेश्चन होगा कि जो फाइनल ईयर में है या जो अपीयरिंग है फाइनल सेम में है वो अप्लाई कर सकते हैं या नहीं, तो वो अप्लाई कर सकते हैं, उन्हें ऐसा कोई जो है वो प्रॉब्लम नहीं है कि वो अप्लाई नहीं कर सकते। ये मैंने आगे मेंशन भी किया है। और इन सारी चीज़ों में जो भी ये मार्क्स हैं, फाइव परसेंट रिलैक्सेशन है जो आपकी रिजर्वेशन कैटेगरी रहती है। रिजर्वेशन ऑफ सीट्स, यहाँ पर जो है सीट्स का नंबर PhD में मेंशन नहीं होता है, क्योंकि इंस्टीट्यूट के ऊपर डिपेंड होता है कि कितनी सीटें वहाँ पर हैं। तो एससी में आपका ये आपका रिजर्वेशन जो नॉर्मली रहता है S C S T O B C P P W D और जो जनरल का कुछ नहीं होता है वो सब आपका रहता है। आई थिंक यहाँ पर कुछ ई वी एस का भी इंक्लूड हो सकता है शायद, आ, कुछ परसेंटेज में हो, लेकिन मेनली तो आपका यहीं पर ही रिजर्वेशन था S C S T O B C और पी डब्ल्यू डी में। तो ये आपका जो है सीट्स का रिजर्वेशन रहता है। नेक्स्ट हम बात करें डिटेल्स की, जो आपका फाइनल ईयर के एग्जामिनेशन दे रहे हैं या जो कैंडिडेट्स हैं वो एलिजिबल हैं। तो कैंडिडेट्स जो एग्ज़ाम पास करेंगे, यानी 20 तारीख को जो ये एग्ज़ाम होगा उसका रिज़ल्ट या फिर आप जो जो एग्ज़ाम पास करेंगे उनका जो लिस्ट आएगी वो आपकी 10 मार्च को आएगी। तो फर्दर आगे का प्रोसीजर अगर सब ठीक रहता है तो 10 मार्च 2022 को आएगी। और आपका इंटरव्यू है वो जो होगा आपका जून में होगा, 7 जून से लेकर 14 जून तक। अगर इस बीच में आप जो है अपना फाइनल ईयर का एग्जामिनेशन निकाल लेते हैं या आपका रिज़ल्ट आ, आने वाला है या उस उसी टाइम पे आ सकता, तो मेरे हिसाब से आपको फॉर्म भर लेना चाहिए। क्या आपका फाइनल सेमेस्टर है जून जुलाई में ख़त्म हो रहा है या उससे पहले हो रहा है या एक दो महीने बाद भी हो रहा है, तो आपको फॉर्म भर लेना चाहिए। लेकिन अब किसी का फाइनल ईयर अगर दिसंबर नवंबर में जाके ख़त्म हो रहा है तो आई थिंक इतना वेट जो है इंस्टीट्यूट नहीं करेगा। तो ये आपका थोड़ा सा आपको खुद भी जज करना होता है यहाँ पर। जो national institute of immunology है वो आपको अगर आप सिलेक्ट होते हैं तो PhD के दौरान आपको 31000 पर मंथ की SCHLORSHIP मिलेगी सिलेक्टेड कैंडिडेट्स। यहाँ पर जो कुछ चीज़ें हैं जो आपको सिलेक्शन प्रोसीजर में आपको समझ में आएंगी। अगर इसके अलावा कोई NII का एग्ज़ाम बेस पे एडमिशन नहीं लेता है और किसी का C S R, U G C, I C M R, D B T, D S T जो भी आपका जो यहाँ मेंशन एग्ज़ाम्स हैं वो क्वालिफाइड है, तो उनको इस बेसिस पर जो है फंडिंग मिलती है। क्योंकि जो एग्ज़ाम है यहाँ पर उनको प्लस एच आर ए भी मिलता है। मेनली देखा जाए तो यहाँ पर आपको एच आर ए नहीं है, 31000 दैट्स ऑल, तो इतना ही है। अगर इन एग्ज़ाम्स बेस पे जो मिलता है तो आपको सी एस आर फंड, फंडिंग देगा या आई सी एम आर देगा या डी बी टी देगा, तो वो एक अलग चीज़ हो जाती है। लेकिन वो लोग जिनका एग्ज़ाम क्वालिफाइड है वो यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। जो हॉस्टल का मैंने एक पॉइंट मेंशन किया है कि जो हॉस्टल है वो आपका शेयर्ड होगा, यानी पर रूम में टू कैंडिडेट शायद या टू जो पर्सनस हैं वो रह सकते हैं हॉस्टल्स में। एप्लीकेशन फ़ीस की बात करें और सिलेक्शन क्राइटेरिया जो आपका सबसे मेन है, जर्नल या ओबीसी के लिए आपकी हज़ार रुपये एप्लीकेशन फ़ीस है, S C S T P W D के लिए आपकी पाँच सौ रुपये फ़ीस है। सिलेक्शन क्राइटेरिया एक तो आपने देख लिया जो मैंने बताया कि आपका NII का एग्ज़ाम है, तीन आपका जो है रिज़ल्ट आएगा, फिर उसके बाद इंटरव्यू होगा, जो ये सब मैंने बताया, ये आपका NII एग्ज़ाम वाला पैटर्न है जो यहाँ पर हम देख रहे हैं। इसके बाद आपका different national exams mention previously जो ये सब हैं, इनके थ्रू आपका एडमिशन हो रहा है कि आपने एग्ज़ाम क्वालिफाई किया हुआ है नेशनल लेवल का। जब आप फॉर्म भरेंगे तो आपसे ये चीज़ पूछी जाएगी कि आपने कोई नेशनल लेवल का एग्ज़ाम क्वालिफाई किया हुआ है या नहीं किया हुआ है, तो ये भी आपका रहेगा। नेक्स्ट आपका जो जीविल का एग्ज़ाम्स है, जे तो joint graduate entrance examination biology and inter interdisciplinary life science, तो किसी ने ये क्वालिफाई किया है तो उसका उस बेस पर भी है जो एडमिशन हो जाएगा। तो दो या तीन चैनल्स हैं जिनके थ्रू आपका एडमिशन हो सकता है। जो जिनके पास कुछ भी नहीं है, जिनके पास ये एग्ज़ाम्स नहीं है या फिर जो प्रीवियसली मेंशन एग्ज़ाम है वो क्वालिफाइड नहीं है, तो वो ये एग्ज़ाम दे सकते हैं। स्पेशली एम Pharma स्टूडेंट्स के साथ दिक्कत रहती है कि GPAT होता है तो फिर यहाँ पर मेंशन नहीं है तो वो आप नहीं डाल सकते हैं, तो आपको NII का एग्ज़ाम वो देना ही पड़ेगा अगर आप देना चाहते हैं तो, फिल करना चाहते हैं फॉर्म तब। नेक्स्ट एग्ज़ाम एंड पैटर्न, तो कोई एक पर्टिकुलर जो है वो सिलेबस नहीं है हम अगर देखा जाए तो, और पेपर छोटा ही है, कोई ज़्यादा क्वेश्चन नहीं है। इसमें आपके सिक्सटी क्वेश्चंस हैं, एक क्वेश्चन आपका तीन नंबर का है, तो इस हिसाब से आपका वन एटी मार्क्स का पेपर है। नेगेटिव मार्किंग देखें तो आपकी वन मार्क एक गलत आंसर के लिए होगा। टाइम पीरियड आपका डेढ़ घंटा यानी नाइन्टी मिनट्स है। तो ये आपका जो है एग्ज़ाम का एक पैटर्न टाइप हम बोल सकते हैं। जो क्वेश्चंस जितना मैंने आपका एनालाइज किया है कि एप्टीट्यूड मैथमेटिकल क्वेश्चंस आपके क्वेश्चन पेपर स्टार्टिंग होते ही आपको जो है मिलेंगे। सबसे पहले दस पंद्रह क्वेश्चन आपको यहीं मिलेंगे, उसके बाद जो है आपके लाइफ साइंस के क्वेश्चन शुरू होंगे और वहाँ पर जो है बायोकेमिस्ट्री, इम्यूनोलॉजी, सेल बायोलॉजी और जो आपकी मेथड्स इन बायोलॉजी या जो टेक्निक्स होती हैं स्पेशली जो आपकी मॉलिक्यूलर बायोलॉजी से रिलेटेड है, तो उस टाइप के क्वेश्चंस आपको ज़्यादा मिलते हैं। तो हम बायोकेमिस्ट्री, इम्यूनोलॉजी के क्वेश्चन मुझे लगता है कि थोड़ा ज़्यादा यहाँ पर वेटेज रखते हैं, तो ये ये भी आपको कवर अप करना होगा। और ये भी थोड़ा सा दिक्कत है क्योंकि इसमें Pharma का कुछ ज़्यादा पूछा नहीं जा रहा है, लेकिन कोई प्रिपेयर करना चाहे, एग्ज़ाम देना चाहे तो दे सकता है, क्योंकि एग्ज़ाम आप देखेंगे प्रीवियस ईयर अवेलेबल हैं, यानी कुछ एग्ज़ाम 2017-18 वाले जो आपके प्रीवियस ईयर एग्ज़ाम्स हैं NII के, वो अवेलेबल हैं, शायद इससे आगे के भी हों। तो आप एक तरीके से अंदाज़ा लगा सकते हैं एक डेढ़ महीने में कि आप जितना आपसे प्रिपेयर हो पाए तो आप कर ही सकते हैं। जो फर्स्ट टाइम दे रहे हैं या जिनको प्रीवियस नॉलेज नहीं था तो वो ऐसा कर सकते हैं। तो I hope this is all about the centre के बारे में मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ। So this is all about the NII. I hope you like the video, और जो लिंक है आप एप्लीकेशन का अप्लाई करने का मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा। Thank you so much and all the best.